हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam 4U में। दोस्तों, आपका INDIAN NAVY TRADESMAN MATE का जो है सभी रीजन का पेपर समाप्त हो चुका है। अब सभी के मन में सवाल चल रहा है कि हमारा रिजल्ट कब तक आ जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हमारा कब होगा, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, मेडिकल हमारा कब होगा, कैसे होगा, क्या क्राइटेरिया और मेजरमेंट है हमारा मेडिकल का, कट ऑफ आपकी क्या जाएगी, कैटेगरी वाइज आपके कितने नंबर हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए। दोस्तों आपके जो भी सवाल है सभी का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा अगर आप ये वीडियो एंड तक देख लेते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से EXAM 4U channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आपको यहाँ पर INDIAN NAVY TRADESMAN MATE से रिलेटेड जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या जाने वाली है, कैटेगरी वाइज आपके कितने नंबर हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नाम आ जाए। तो दोस्तों अगर आप जनरल कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी के लिए बहत्तर से लेकर चौहत्तर नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखें, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नाम आने वाला है। वहीं ओबीसी की बात कर लेते हैं, ओबीसी के लिए सत्तर से लेकर बहत्तर नंबर। वहीं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए अड़सठ से लेकर सत्तर, एससी के लिए पैंसठ से लेकर अड़सठ, एसटी के लिए इकसठ से चौंसठ, एक्स सर्विसमैन के लिए साठ से लेकर बासठ और पीडब्ल्यूडी के लिए इकसठ से लेकर तिरसठ, पीडब्ल्यूडी ओएस सब कैटेगरी के लिए तिरसठ से लेकर पैंसठ, वीएच के लिए बासठ से चौंसठ और एचएच के लिए अट्ठावन से लेकर साठ नंबर। दोस्तों अगर आपके कैटेगरी वाइज इतने नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नाम आ गया। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, अपने डॉक्यूमेंट आप इकट्ठा कर लें, नहीं बनाए तो डॉक्यूमेंट बनवा लें क्योंकि आपका रिजल्ट बहुत ही जल्दी आने वाला है। Then उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी बहुत ही जल्दी कराया जाएगा। तो क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए वो मैं यहाँ पर आपको बता दे रहा हूँ। वीडियो अच्छी लग रही हो तो फटाफट से लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। EXAM 4U channel को बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर INDIAN NAVY TRADESMAN MATE से रिलेटेड जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। टेंथ की मार्कशीट आपको लेकर जानी है तो आप टेंथ की मार्कशीट लेकर जरूर जाएं। आईटीआई का सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है तो आप आईटीआई का सर्टिफिकेट भी लेकर जाएं। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर अगर हम डॉक्यूमेंट नहीं लेकर जाते क्या हमारे पैसे चल जाएंगे, हमारे दोस्त के चले थे, प्रीवियस ईयर में ऐसा हुआ था। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट है तो ही नौकरी मिलेगी, डॉक्यूमेंट नहीं है तो नौकरी भी आपको नहीं मिलेगी। कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है, जाति प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है, सेंटर का आपका होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट। जनरल के लिए कोई कास्ट सर्टिफिकेट आपका नहीं होता, कभी आप ये सोचे जनरल के लिए भी कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, जनरल के लिए आपके कोई कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होता। आईडी प्रूफ के में आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, driving licence, voter ID, passport, इनमें से जो आईडी आपके पास है वो लेकर आप जाएं। कुछ बोल रहे हैं कि पासपोर्ट नहीं है हमारे पास, क्या हमें बनवाना पड़ेगा?
दोस्तों, अगर आपके पास आधार कार्ड है तो और कोई आईडी की भी आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपके पास दो आईडी है तो दोनों लेकर जा ज़रूर जाएं एग्ज़ाम जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डोमिसाइल आपको लेकर जाना है, मूल निवास प्रमाण पत्र आपका मांगा हुआ है तो आप वो लेकर ज़रूर जाएं। अब बात कर लेते हैं आपकी सिलेक्शन प्रोसेस की। INDIAN NAVY TRADESMAN MATE पे सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार है। ऑनलाइन कंप्यूटर बेस आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम है, तो कंप्यूटर बेस ऑनलाइन एग्ज़ाम सभी का हो चुका है। जो बच्चे ऑनलाइन एग्ज़ाम यानी रिटन एग्ज़ाम में पास होंगे उनका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास होंगे उनका होगा मेडिकल। मेडिकल आपका मिलिट्री हॉस्पिटल में कराया जाएगा, मिलिट्री डॉक्टर्स की देखरेख में। कुछ क्राइटेरिया मैं आपको बता देता हूँ मेडिकल का। दोस्तों, जैसे आपकी एल्बो है यानी कोहनी है वो पंद्रह डिग्री से बाहर नहीं निकलनी चाहिए। आपकी आई साइट जो है सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर आपको चश्मा भी लगा है तो आपको सिक्स बाई ट्वेल्व मांगा हुआ है। आपका कोई भी फ्रैक्चर नहीं होना चाहिए, आपके घुटने मिले हुए नहीं होने चाहिए। यानी ये बेसिक बेसिक सी बात है जो आपके मेडिकल में देखी जाएगी। कुछ स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर हमारे टैटू बनाए, क्या हम टैटू निकलवाएं? दोस्तों, टैटू निकलवाने की आपकी कोई भी आवश्यकता नहीं है। हो सकता है आपका जब टैटू निकलवाए कुछ रिएक्शन हो जाए, आप मेडिकल में भी ना जा पाओ, तो आप कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर वहाँ से आपको बाहर किया जाएगा तो वहाँ से आप बाहर हो जाना, लेकिन टैटू मत निकलवाना। हो सकता है वहाँ पर जाकर आपको बाहर भी ना निकाला जाए, टैटू से कोई आपत्ति ना हो, तो आप टैटू बिल्कुल ना निकलवाएं। एक तो आप रिएक्शन से बचेंगे, हो सकता है वहाँ पर जाकर आप भर्ती भी हो जाए, तो टेंशन आप बिल्कुल ना लें टैटू की। टैटू की इतनी बड़ी बात नहीं है, क्योंकि INDIAN NAVY TRADESMAN tenth base भर्ती है, टैटू में इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूँ RESULT DATE क्या होने वाली है। रिज़ल्ट आएगा दोस्तों आपका अगस्त में, और अगस्त में भी थर्ड वीक में, तीसरे हफ्ते में अगस्त का आपका रिज़ल्ट आएगा। इससे पहले आपका रिज़ल्ट नहीं आएगा। जब आपका रिज़ल्ट आएगा उससे 10 से लेकर 15 दिन के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टेट स्टार्ट हो जाएगा, और जब तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा 15 दिन के आसपास, then उसके बाद जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे उनका मेडिकल कराना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये आपका रिज़ल्ट आपका अगस्त में आएगा। सितंबर के आसपास आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, और हो सकता है सितंबर के लास्ट में आपका मेडिकल भी कराया जाए। फटाफट से आपकी भर्ती करा के ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल जाएंगे, क्योंकि प्रोसेस काफ़ी तेज़ चला हुआ है, क्योंकि कोरोना का काल बता रहे हैं कि थर्ड जो तीसरी लहर है वो भी आने के चांसेस हैं। हो सकता है आपका रिजल्ट सेकंड वीक के लास्ट में भी दे दिया जाए। तो अपने डॉक्यूमेंट जो है आप अपना इकट्ठा कर लें, नहीं है बनवा लें, कोई उसमें करेक्शन कराना हो करा लें, नेम स्पेलिंग कोई भी आपकी गलती हो उसको आप ठीक करा लें, समय है आपके पास अभी।
सभी बातें मैंने आपको बता दी। कोई क्वेश्चन क्वेरी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कर दें। EXAM 4U चैनल को बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर INDIAN NAVY TRADESMAN MATE से रिलेटेड जो भी अपडेट हो सभी का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।